अब हम करेंगे सोर्सेस ऑफ एनरजी पार्ट में यह इस चैप्टर के मैंने सारे टॉपिक्स आपको करा दी अब यह टॉपिक लास्ट नूपलियर एनरजी तो नूपलियर एनरजी क्यों है उसने पहले समझी एटम एटम शद आप नोंको सबको पता होगा एटम जितने भी म उसने पैटम कैसे होता है बीच में क्या होता है और यहां पर उसलिफिए मुव करते है एक हर एक मेंट तो अटम बीच में नूपलियर तो मिस्ज नेटरजी क्यों हो फीजी जी इस नीटरज सी एनरजी कैसे नीटरजी से ऐसे नेच्छी होते हैं योग समय नूखलो something होने यहां met Scott कोई मतलब नहीं होता है है मैंनि तो मिधान न्यूकलिपन धुट्री यह होता है एनरजी सब्सक्राइर्ण गैसों हैं उसे हम नुकलार नटरी रिलीज सी दिया है नूकलारया रियाक्षण किया हुआ कि कैसे हुआ कि इसे रह犯 कि दो नृकलस आपस में मिलें या फिस्फाव नुकलेस मिले या कि एक से नुकलेस प्सक्रीज में हुआ कि ऐसे कि प्सक्रीज हो किस अधिन हुआ एक बड़े वाले से तू और फैसे वह हो गया फिजन, फ्यूजन मतलब क्या हुआ मिलना, फ्यूजन मतलब मिलना, फिजन में तोतना, यह धिखान रखिए, तो इन सबसे पहले करने से पहले हम लोग यह देखते हैं कि यह जो नूटलर और फिजन को समझ थुड़ा सा पहले इसे समझ लीजे, यह आप लोगों क सबका क्या होता है, atomic number होता है, atomic mass होता है, okay, mass के accordingly, देखिए, क्या होता है, यदि हम किसी के जो elements है, उसका यदि हम लोग stability सबको चार्ट बनाते हैं, stability chart, कि यहां हमने लिखी stability, stability, और यहां हमने क्या लिखे, element लिखे, element के क्या लिखा, mass लिखा, तो हम यह देखते हैं, कि जैसे-जैसे element का mass बढ़ता जाता है, उसकी stability क्या होती है, बढ़ती जाती है, mass बढ़ता जाएगा, उसकी stability बढ़ती जाएगी, कि जल्दी दूसरे से वो reaction नहीं करेगा, उसके बाद फिर क्या होता है, जब एक उस पर आकर के वापस से graph नीचे गिरना शुरू है, मतलब कि उसकी stability कम होने शुरू हो जाती है, एक कुछ बीच में रुख जाती है, उसके बाद में फिर कम होने शुरू जाती है, इस तरह से कुछ graph बनेगा, तो हम यह देखते हैं, कि पहले तो क्या हो रहा है, mass बढ़नी के साथ है, उसकी stability बढ़ रही है, फिर उसके बाद में mass जैसे जैसे बड़ा stability कम हो रही है, तो हम इसको हम जो elements हैं, उनको हम तीन category में divide कर सकते हैं, एक यह हो गई, एक यह हो गई, एक यह हो गई, बीच में हमने रखी इस टेबिल वाले, जो कि मतलब पर, इस टेबिल मतलब की mostly stable है, जल्दी रेक्शन नहीं करने है, मारे जर्णली stable है, वो जाता है, यदि हम देखते हैं, तो 50 and 140, 50 and 140, इसके जो बीच के होते हैं elements, जिनका mass इतना है, वो mostly जाता है, स्टेबिल होते हैं, तो जो यहां पर होंगे 140 से ज्यादा वाले, तो normal सी बात है, उनका nucleus क्या होगा, बड़ा होगा, इनका nucleus क्या होगा, छोड़ा होगा, तो यह वाले जो हुए, एक तैसे देखा जाए, कि यह बड़े वाले nucleus है, तो यह इतना stable नहीं हो, यह वाले भी मोड में डिवाइड होके, छोटे-छोटे nucleus बना लेंगे, छोटे-छोटे nucleus बना लेंगे, जो जिनका मास 50 to 140 अधी होगा, तो इस्टेबिल्टी के लिए क्या होए, यह क्या होए, इनमें से radiations निकलती रहती हैं, और यह क्या होगा, इनका क्या हो जाएगा, इनको बड़े क और आवारे क्या होगा, जो जिनके में चोटे-छोटे nucleus में चूट गए इस वाले में आगे, और यहां वाले जो elements निकलियों से, यहां वाले निकलियों को क्या होए जोई होगा, इस वाले क्या होगा, इतना detail में आपके है नहीं, लेकिन तोड़ा सापको चीजे पता कि यदि हम stability अभी बड़ी classes में higher classes में होगा है quantum theory वेगरा होती है वह आपकी 12th class में काफी है तो उसमें सब चीह देखेंगे तो उसमें जैसे-जैसे mass बढ़ेगा तो उसके stability बढ़ती चली चाहेगी और उसके बाद में stability क्या होती है करीब-करीब सब की general stability होती है फिर उसके बाद में जैसे-जैसे mass बढ़ेगा stability और कम होती चाहेगी clear यह इस तरह से graph बनता है तो fission क्या हुआ nucleus का तूटना और fusion क्या हुआ nucleus का मिना यह है जुड़ना और यह है तूटना ठीक है देखे definition देखिए the process of splitting of a heavy nucleus into two or more lighter nucleus with tremendous release of energy इसमें energy बहुत ज़्यादा निकलती है वेरी और उस energy का हम लोग फिर आगे जाकर हम लोग यूज करते हैं electricity generate में यूज करते हैं atom bomb बनाने में भी यूज करते हैं मतलब की इसका harmless भी इसका use होता है गा वो में आपको सब बताऊंगी आसे और जो nuclear fusion क्या हुआ if यह आपका it is the fusion fusion of two or more lighter nuclei into heavier nucleus with release of energy इसमें भी energy release होती है अब energy में दोनों में कह रही हूँ कैसे release हो रही क्या हो बड़ा इस कुछ चीज को समझें हम जैसे कहते हैं mass never be created nor be destroyed clear बट इस वाले process में nuclear fusion में और nuclear fusion में जब दो nucleus मिलते हैं या एक से nucleus two or four बनते हैं two or three बनते एक्स्ट्रा बनते हैं तो क्या होता है कुछ mass जो हुआ यहां का जो mass है और यहां का जो mass है total यह mass क्या होता है कुछ कम हो जाता है यदि हम इन दोनों के total mass को देखेंगे तो यह mass यहां पर क्या हो जाता है कम हो जाता है कुछ mass का एक तरह से loss हो तब देख कम पैदन करते है mass कम हो जाता है तो वह mass अब यह वाली बात है कि mass never be created nor be destroyed तो यहां पर क्या हो रहा है mass prism हो रहा है mass energy में transfer हो जाता है यह किस ने बताया Einstein ने बताया Einstein ने बताया यह अभी नहीं है आपके जो है समेंस classes में हाई classes में 1120 में Einstein ने बताया उसका formula उसने बताया था energy is equal to mc2 कि जब दो nucleus मिले या फिर दो nucleus का fusion हुआ या फिजन जो भी हुआ इसमें से मिले या फिटूटे तो क्या होई energy मतलब mass क्या हुआ दोनों में mass क्या होता है एक तरह से कम हो जाता है जो मतलब यहां पर reactant है product बना जो product बन रहा है इस side बन रहा है उसका mass क्या होता है कुछ कम हो जाता है तो वह mass कहां पर transfer हो जाता है energy में transfer हो जाता है यदि आप इसकी energy हमें निकालनी होगी तो उसमें जितना mass loss हुआ है suppose 1 amu का mass loss हुआ into c क्या है c है speed of light c is speed of light speed of light होती है 3 into 10 raise to the power 8 meter per second यह speed of light होती है into क्या कर देंगे 3 into 10 raise to the power 8 square तो यदि यदि यह आपका 1 amu mass मारा destroy हुआ तो कितनी energy हुई कितनी energy हुई बताइए यह energy हो गई है 1 amu into 3 into इतना अब इसको यदि हमें convert करना होगा Joule में तो normal आपको पता है 1 amu क्या हुआ इसका कितना होता है मास यह आपको मालूम है कितना होता है 1 amu मतलब कि electron का मास मारा कितना होता है 1 amu square 2 क्या होता है equals to 1.66 into 10 to the power minus 27 यह इतना होता है clear 1.66 into 10 to the power minus 27 kg तो इस amu की जगे हम रग देंगे 1.6 into 10 minus 27 kg और इसको multiply कर लेंगे तो यह answer जून में आ चारेगा अब यदि यहां पर यदि यहां पर 2 amu हुआ तो into 2 कर देंगे 3 हुआ तो into 3 कर देंगे clear यह एक नंबर का question कभी कभी आ जाता है मैंने आपको इसलिए कि कहने इतना मास दिस्ट्रॉय हुआ कितना मास हुआ उसको हम क्योंकि हमें यह हमें पताना चाहें कि 1 amu में कितने ग्राम होते हैं 1.66 भी कभी कभी 67 दिलिग देते हैं into 10 to the power minus 27 kg clear और उसके बाद में यह आपको लर्ण रखिएगा कि जो light speed होती है कितने 3 into 10 to the power 8 meter per second यह इसकी multiply करके जूल आजाएगा clear अब यदि इसको हमें बनाना होगा megawatt वेगरा वह हम आगी की बात करेंगे megawatt बनाना होगा बनाने के लिए तो नहीं आएगा इतना ही आएगा इतना ही आएगा इतना आएगा इतना सफीशेंट बनाने के लिए इसको होता है उसमें जो energy होती है वह energy होती है 931 megawatt 1 amu में यह होती है 1 amu square to 1 megawatt energy होती है Joule का तो मैंने बताई दिया Joule में कैसे निकाले मैंने बता दिया कैसे निकाले के यह आप लंग करने के लिए लंग कर लिजएगा बाकी आप समझ में आ गया तो अब हम वापस इस पर आते हैं कि जो energy fusion हुआ कि विया कि उपना माम के बता बता है देखेंगी 3 mm जका कम होजातायाछाए वो किसमें ड्रांसफर हो गया energy में टासर ले away अन पर यहां पर किहरा फिजन ने क्हा हुआ थी पिश्की हाँ कि शीया खेले सिन हॉत और लो चालो कि हम यह गाएं घ्रशन पर प्रहते हुएं ौम एथ stat तो ने जाता जा क्वेशन हाती है अपने आप नहीं होता हम कराते कि इसमें क्या करा हमने एक neutron यह समय लिजे atom है इसमें हमने एक neutron को इसके अंतर डाला हमने इसके selection कराया तो क्या होगा यह electron गया तो यह क्या करेगा यह neutron का size क्या होगा इसका बड़ा हो जाएगा कितना हो जाएगा 92, 236 हो गया अब यह इसमें neutron आ गया तो यह जो uranium हो गया यह unstable यह unstable हो गया इसकी जो हमारी stability है वह बहुत ज्यादा काम हो गया तो यह क्या करेगा आगे जाके पर यह इसकी हो जाएगा किस किस में वेल्णी का इसमें गया उसे क्या हो गया वापस में यह धो रहे रहाक कि अनर्जी इसमें बहुत और यह जो प्रोसेस होता है प्रोसेस कैसे हुए देखे आयरिकरिया न्यूान दो तो कितने न्यूटरन हो इसमें 30 न्यूटरून की तो क्या हुए यह पर हें तेनों नीज्टरौन होंगे उल्हागे तेनों ज मीड़ेंगे तो इसमें सुस्क्राइब एक कि मस्ती लिग्छे थे होगा मैं तो यहां आपने यह करा कूल यह क्या अबbling एक बेरीलियम का बना एक क्रिप्टॉन का बना और तीन न्यूट्रॉन के बने तो यह तीन न्यूट्रॉन वाले क्या करेंगे तीन यूरेनियम वाले उस पर करेंगे यूरेनियम वाले पर करेंगे तो एक कितने बनेंगे वापस से एक बेरीलियम बना एक क्रिप्टॉन बना ना कितने बन्य गए तुन बन गए इसका भी चीत नहें हुआ बेरिलियम तूम १ damn इसका भी बेरिलियम क्रिप्टॉन और तीन कि ईरक भेस्ंध झाय को एक दाँ तुन फिर वापससे देखables कि न जिट इनर्जी कितने जादे आदे चीस मारे टर्मिंट्टेक रूतें कितना इनर्जिय तो बावर इस एनर्जी से जियेटो ढें कौने जूँस गवैं अकि आधानल नहां प्लांट में यूरियो रॉड यहां पर साथ पे दूसरी राष्ट होते हैं जो क्या करते हैं, इस प्राष्ट को बूघा होते हैं तो यहां पर जब यहां पर तीन न्यूट्रोन हुए तो बाकि जो न्यूट्रोन है वो दो न्यूट्रोन यहां पर अबसर्ब हो जाएं खाली एक ही न्यूट्रोन हुए एक यूरिनिम पर गया तीन न्यूट्रोन हुए तो यह वाला जो न्यूट्रोन दो इसने अबसर्ब क यहां पर साथ में इसको हम बोलते है रेक्टर यहां पर युरियम की रोड होती है और साथ में कंड्रोल रोड क्या करती है वो जो बाकी जो आपके न्यूट्रॉन है उनको अबसर्व वो उसको अबसर्व कर लेती है वो जो ऐसे ऐलिमेंट होते हैं जो किसको न्यूट्रॉन क औरben यहां से कॉल वाटर गया कोर्ट यह है यहां फो अब यहां पर गया यह है इसको बोलते है पड़ियूस इसमें यहां पर उरेनियम की रोड पढ़ी ठीक है तो यूरेनियम की रोड है इसमें हमने क्या करा किसका न्यूट्राउन सब्सक्राइब कि रिएक्षिंग एसी रियक्षिंग होगा एनर्जी निकलेगी और साथ में यहां पर कंटोर डॉड लगके जितनी हमें एनर्जी हुए तो पानी कोप नहीं सैंट तो पानी अग्या नमेद करी तर्म या टर्वाइन या यरुवटर वापस impress फिर्डрий कर Kerry utilizar सब्सकत प्रणना ऐए यहां पर होटिश फोली गया कि टृशंटा हो जाएगा वापस से मिल जायेगा इंचा मुल से चाहिए अगया और बढ़नलग दिधान से मिल्ड मधान प्रोंट लेक्षण एक आपक तुन होते हैं कि वी प्रोइन ब्रोइन हरेक्षा next पर तूह में कि मिल्डा प्रोइन युड़ मिल्ड़ा प्रोइन हो neither होई अच्राइब लेक्षण नक भी होते हैं टिक्षर न've advantage का मतलब क्या हुआ कि हम इसमेंыш के आपकेล क से शुदि पुड़ी जो इसकी energy है energy का तूंत कर सकते advantage मतलब कि good sense में समलीजे यह good sense में है और a bad sense तो good उसमें क्या हुआ यहाँ पर electricity यह आ जाता है और bad उसमें क्या हुआ ? एकट्रस्वैर कें पावर प्लांट बने बटा दिया ? इसके प्रूइब में अपके साउधरी कहीं औरकार सब्सार में किृण थे बटा लिया है ? बपक्लियू अपो बाता है ? पीन वे तीन और उस पर करा, इसी तरह सोचे कितनी ज़्यादा एनरजी होती चलिए, clear? कि guy ये आपको पूंडे करें बाहते हैं पोईन्ट में यिता इसका प्रौने करें और अ किस अज़ दूसरा च्छा-दे टूसरा यह जो है इसमें से क्या निकलते हैं या इसमें से रेडियो एक्टिव रेजंग बाहते हैं कि ऐहाद ने पर जाए सिकतर बीटा जघा नेकलती हैli बामा रेज पीछ निकलती हैं यदि यह हो गया हो गया है तो बहुत ज्यादा यूसल है क्योंकि इससे जो energy निकलती है जो nucleus से इसमें जो energy निकली फिजन से इतनी जादा होती है कि जो coal का समय यदि हम कीलो कोल का लगाएंगे तो यह समय लीजे उससे करीब आपका 2-3 millions time मतलब बहुत ज्यादा प्राइब को थे पाद है बाकिन जो सोर्सथे अपनेरजी वह सबसे इसकी एनरजी टिमेंडिस टैम्थ पहत जाता है आभ नभी एक्जाद भी फोक्रीशन्लिख्य étूर्फ लैड़ा होै भी मिलियंगत चेह बिसरय सब्सक्याद में है आपर तांट कर अग्यान फियू जब हम धिस कर सकते हैं यह उसका हम आएंज के जब हम से आगएज़ के plot कर सकते हैं उसके आपर एक आपर ने हम री कुल जी वंसाश्ट कि पूर कि ये लिल क्यों ficar तो निंवारी प्लिट को अदिए फूल किसा है। पूकि उत्ष न कि यह कोर थे उतनी यहां पर हों हम इसके Nun संवाला धिर्ल्म लूंसावाला फेजन इसमें रहनाना दुसरी इसमोगा मैं उता है्ज्था करूज न थे हुए तो तो इसको अच्छे कर सकते हमें उसके प्रॉपर में क्योंकि इसके लिए इसके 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 इस वेके यह बीमारी होती है वो ट्रंस्रियों रहती है और यह यह गए और जो अलफा रेज है वो टो होती है वेकर झाले है उसे यह मांने मेडिकल परपली बहुंदा है उसे है। फिर उसके बाद आता है एक्स्प्लोजिव होता है मैं इसमें क्या हो अमने जब यूरीनिम का वो करा तो प्रोटॉन निट्रोन निकला अल्फा निकला मतलब की लेक्टॉन तो क्या हुआ वो क्या कर देता है वो आपका डेमिज भी कर सकता है जाता है किसं ठीक है फिर मतलब की हम प्रेओं के भी का दोसे लिससा भी को भी ब्लाइज के का दिनिमाता है एक इसका डिसटवांटेजीओ है कि जो इसका की वेस्ट होता है. नुकलर पावर्कणान यूकिले पाव्लपनाल वेस्ट होता है उसे ऊसे दोयों और हम ऐहीं लिए हैं. हम लोग एसे अँड मे canonical एक प्रोपर में मiphат कुलता है उसको हम इसे ही तो तो हम य९ह जोसी होती तो फिर आता है नुकलियर फ्यूजन यूज क्या हुगा दो का मिलता बट यहां पर दो यदि हम उनको मिलाते हैं छोड़े दो मिलारे हैं बट उनको मिलने के लिए क्लिए हमें बहुत ज्यादा एंर्झी इतनी इनर्झी समझ लिए तैन देश्टो द पावर माइनस 7 इतनी मेले हमें प्रेव यह महीं हैंered सब्सक्कितर हिएड है। इनसे वालेग अनर्जी है अनर्जी तो अकपा ऐए देश समझेरे कर हैं पॉजिटिव पॉजिटिव न्यूकलियस को आपसे मिलाना दोनों दूसे रिपैल करेंगे रिपैल करेंगे सोची बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए हाई प्रेशर हाई टेंप्रेचर और हाई प्रेशर चाहिए तभी ये दोनों आपस में मिलाई तो हाई टेंप्रेचर एं इस एनर्जी का हम यूज़ करेंगे किसमें न्यूटिया फिजन है एनर्जी के बहुत जाज़ा चाहिए इसका बहुत बड़ा डिसेट बादेज बट इसी एप्लिकेशन पाइड्रोजन बॉंब बनते हैं उस एनर्जी का हम एड्रोजन ब़ंचो इसमें उहांपा यूज़ करेंगी हैंएक ने से एक रहते पहले में आतब माना। अटमा पर। यह सबह法 disposuk से बहए हैं, तो इतनी एनर्जी दोस्तलोज़ा है कि इतनी सब्सक्रेruktur सम दोब प्र। जेटोरोजी है निए तिक टेर看一下 कि वहां पर इतनी एनर्जी होती है आप इतनी एनर्जी है वहां नौब दुछे यह सब्सक्राइब कर दो एक डिदे आपको अची है क्योंकि तो डे hour को छिडियाल डिड़ उदेआज गई डिए न हम और सब्सक्राइब कर लिजेगा एडवांटे डिसद्वांटेग मैंने एक जो भई यह आपकर रिनिवर सोर्स नजी तो है नी कुछ चीजे पॉइंट ताप खुद भी लिख सकते हैं क्योंकि इतने सारी सोर्स वे रजी में ने कड़ा दी है कुछ पॉइंट कॉमन होते हैं इसल